Hello everyone, welcome to my channel chalo learn karte hai और मेरा नाम है Manisha. तो जैसा कि आप देख ही चुके हैं कि ये सैम्पल पेपर मैं शेयर कर रही हूँ आपसे एडमिशन के लिए class 2 के लिए, लेकिन आप class 1 के में अगर बच्चे आपके पढ़ रहे हैं तो वो भी worksheet आप बना करके दे सकते हैं इस तरह से। ओके, तो ये दोनों चीज़ आपकी हो जाएंगी। अगर आपके बच्चे class 2 में हैं तो एडमिशन के भी बहुत काम आने वाला है, इसलिए प्लीज़ फ्रेंड्स इसे फॉलो ज़रूर करिए और लाइक भी करिएगा अगर पसंद आए तो, और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा जिन्होंने नहीं किया है। वैसे मैं बता दूं कि क्वेश्चन पेपर आपको ये 30 या फिर 20 का होता है और उसके अकॉर्डिंग फिर मार्क्स दिए जाते हैं, ठीक है, हर एक क्वेश्चन के। और इसमें नाम, डेट जो भी भरना होता है बच्चे को, उसके फिर आपको आधे घंटे का समय दिया जाता है एक worksheet के लिए। और hindi, इंग्लिश, मैथ ये 3 सब्जेक्ट पूछा जाता है एडमिशन में, और कोई कोई स्कूल जो है वो आपको साइंस भी लेता है, साइंस का भी टेस्ट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करवा सकते हैं। ओके, तो इसलिए पहला देखिए नाम तो लिख देना है, और आप इसमें देख भी सकते हैं कि बच्चे कितने घंटे में पूरा कर रहे हैं इसे, कितना टाइम लग रहा है उन्हें। और फिर जब आप देखिए कि नहीं, नहीं कर पा रहे हैं तो फिर उस तरह से आप उनकी तैयारी करवाइए। तो फिर चलिए देखते हैं। पहला है जैसे इसमें क्या करना है, punctuate these sentences. Punctuate means क्या है, जैसे कहाँ आपको कैपिटल, कहाँ बच्चे को कैपिटल लेटर का यूज़ करना है, कहाँ क्वेश्चन मार्क लगाना है, कहाँ फुल स्टॉप, कहाँ कॉमा, ये बच्चे को ध्यान देना है। जैसे फर्स्ट में है, ए में है वेयर do you live, यहाँ डब्लू देखिए स्मॉल है, यहाँ कैपिटल होगा डब्लू। और वेयर डू यू लिव ये क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगेगा, ये ध्यान रखना है। फिर बी में there is one pencil for you, again यहाँ पर टी स्मॉल है, सेंटेंस का जो फर्स्ट वर्ड होता है उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए, तो यहाँ पर कैपिटल टू टी होगा। फिर there is one pencil for you full stop हो जाएगा क्योंकि ये स्टेटमेंट है। फिर सी है Rohit bought a book copy and a eraser, तो यहाँ रोहित नाम है तो फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा, और बाउट अ बुक, बुक के बाद कॉमा होगा, फिर कॉपी एंड अ इरेजर के बाद फुल स्टॉप। तो यहाँ तीन गलतियाँ हैं, वो बच्चे को देखना है। तो इसी तरह से आप 3-4 सेंटेंसेस और दे दीजिएगा जिससे कि उनका जो है वो प्रैक्टिस, प्रैक्टिस कर पाए वो अच्छे से। ओके, फिर नेक्स्ट में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द राइट वर्ड, ये भी 3 नंबर का है। जैसे इट डैश गुड, यहाँ वाज वर का यूज़ करना है बच्चे को कि वाज किधर यूज़ होगा, वर किधर यूज़ होगा। तो इट के साथ वाज का यूज़ होता है, तो it was good. We dash playing, तो वी वर प्लेइंग क्योंकि वी प्लूरल है। आई वाज ईटिंग होगा क्योंकि आई के साथ वाज लगता है। तो ही सी इट नेम और प्लूरल सिंगुलर के साथ वाज लगता है, और ऐसे प्लूरल यानी आई यू वी दे के साथ वर लगता है। तो ये बच्चे को बताना है। Next choose the right answer. First है ए में आकाश रीड या फिर रीड्स अ बुक, तो यहाँ पर रीड्स हो जाएगा क्योंकि जब नाम आता है या फिर ही सी इट और नेम के साथ एस या ई एस लगता है वर्ब में, नहीं तो आई वी यू दे के साथ एस या ई एस नहीं लगता है। ओके, ये सब पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहे तो प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। ओके, किड्स इंग्लिश ग्रामर में। फिर बी है इट डैश इट साइंस या फिर साइन ब्राइटली, तो इट साइंस ब्राइटली।
He works very hard हो जाएगा यहाँ पर। हालांकि इसके मार्क्स भी 3 हैं, लेकिन मैंने 4 नंबर पे जानबूझ के डाल दिया है प्रैक्टिस के लिए। डी में है द डॉग्स बार्क हो जाएगा क्योंकि डॉग्स है वो प्लूरल है। नेक्स्ट है सर्कल द डूइंग वर्ड्स या फिर एक्शन वर्ड्स। इसमें जो एक्शन वर्ड है उसे सर्कल करना है। ही इज़ राइटिंग, ए में है तो राइटिंग हो गया एक्शन वर्ड, इसलिए से ये सर्कल हो जाएगा। B why are you playing now, तो यहाँ पर प्लेइंग एक्शन वर्ड है या फिर डूइंग वर्ड्स, इसलिए ये सर्कल करेंगे बच्चे। और सी है ही सिंग्स वेल, या सिंग्स पे यहाँ सर्कल हो जाएगा। अब नेक्स्ट है सिंगुलर और प्लूरल पे, तो write the plural of a one goat many goats हो जाएगा, G O A T S. One women many women, यहाँ पर स्पेलिंग हो जाएगी वुमेन की प्लूरल में W O M E N, one child many children हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है answer the given questions. A Friday comes before, तो फ्राइडे किसके पहले आता है, तो सैटरडे के, तो यहाँ पर बच्चे सैटरडे लिखेंगे। Which month come after May, तो June. Which month has 28 days, February. फिर डी में भी मैंने लिख दिया है। नेक्स्ट में मंडे कम्स आफ्टर बिफोर, तो ट्यूसडे हो जाएगा। तो इस तरह से आप क्वेश्चंस और आगे बढ़ा सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट है मैच भी इसमें देने करने के लिए दे सकते हैं और राइट करने के लिए भी दे सकते हैं। जैसे अ पर्सन हु टीचेस, तो यहाँ पर हो जाएगा टीचर से match. A person who brings letters, तो postman. A person who grows crops farmer. A person who checks teeth, तो डेंटिस्ट। तो यहाँ पर ये बच्चों को पता चल जाएगा कि वो हेल्पर्स को कितना अच्छे से पहचानते हैं। हालांकि ये वाले क्वेश्चन जो है वो ईवीएस में भी दिए जाते हैं। अब नेक्स्ट है circle the naming words. Naming words यानी कि noun. तो दिस इज़ योर पेन, यहाँ पर पेन जो है वो noun है क्योंकि पर्सन प्लेस एनिमल्स थिंग्स को noun कहते हैं। तो यहाँ पेन थिंग्स है इसलिए यहाँ पर पेन noun हो गया। फिर मदन इज ईटिंग चॉकलेट्स, यहाँ पर नाम है मदन इसलिए यहाँ पर मदन noun हो जाएगा और चॉकलेट्स भी noun हो जाएगा, ईटिंग वर्ब है। फिर सी है the squirrel is climbing up the tree, तो यहाँ पर स्क्विरल जो है वो हो जाएगा आपको noun और ट्री भी noun हो जाएगा, क्लाइंबिंग वर्ब। अब इसमें अपोजिट्स भी दिए जाते हैं, तो right opposites good bad, new का हो जाएगा ओल्ड, अप का डाउन, लव का हेट। तो आप और भी बहुत सारे अपोजिट्स दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है look at the picture and complete the sentences. यहाँ पर है कि कुछ पिक्चर्स दे दिए जाते हैं बच्चों को और वहाँ पर सेंटेंस उन्हें लिखना रहता है। जैसे यहाँ पर तो मैंने ड्राइंग कर दी है, यहाँ पर बच्चे जो हैं वो दौड़ रहे हैं तो दे आर रनिंग लिखेंगे यहाँ पर। सेकंड में वी, वी है यहाँ पर इसलिए वी आर स्विमिंग हो जाएगा। और ये है नीचे एक बच्चा खा रहा है तो यहाँ पर आई है तो इसलिए हो जाएगा आई एम ईटिंग, तो यहाँ पर हो जाएगा आई एम ईटिंग। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और इस तरह से प्रिपरेशन कराइए बच्चों की। अगर आपका एडमिशन कराना है या फिर अगर आपके बच्चे class 1 में पढ़ते हैं तो आप इस तरह से worksheet दे करके उन्हें चेक भी कर सकते हैं। ओके, और अगर class 2 में है तो भी आप इस तरह से चेक कर सकते हैं, बस थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज लेवल जो है वो बढ़ा दीजिएगा। ओके, फिर thank you, thanks for watching.